Hello student, high school classes पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कक्षा 9वीं विषय गणित का चैप्टर फर्स्ट की ऑल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो स्टूडेंट, यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो डेफिनेटली आपके जो मेन एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे आप आसानी से हल कर लेंगे। देखिए, आपकी इसमें टोटल 12 यूनिट है, आप देख सकते हैं, ठीक है। 12 यूनिट मिला के आपके 75 नंबर का क्वेश्चन आना है। स्टूडेंट, यदि आप मेरे सारे वीडियो लेक्चर 12 यूनिट मतलब 12 वीडियो, ठीक है, कम से कम 12 वीडियो, यदि आप 12 वीडियो पूरा देख लेते हैं तो डेफिनेटली आपके 75 में 75 मार्क्स आएंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन भी आपका ऐसा नहीं होगा जो बाहर का आएगा। तो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले चैप्टर फर्स्ट पर, ठीक है। चैप्टर फर्स्ट आपका है संख्या पद्धति। तो संख्या पद्धति से क्या-क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो हम आ गए हैं चैप्टर फर्स्ट संख्या पद्धति पर। तो सबसे पहले देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। पहले देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। पहला क्वेश्चन है किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल, मतलब यदि हम दो परिमेय संख्या का आपस में गुणा करते हैं तो क्या मिलेगा, तो हमेशा परिमेय संख्या मिलेगा। परिमेय संख्या का परिमेय संख्या से गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा, परिमेय संख्या। तो ऑप्शन नंबर बी पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। इनमें से परिमेय संख्या नहीं है, तो आपको पता है परिमेय संख्या नहीं है मतलब जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सके, नहीं लिख सकते, ठीक है। तो 225 का हम वर्गमूल निकालेंगे तो 15, हम 15 को 15 बटे एक लिख सकते हैं। उसी तरह उनचास, उनचास का वर्गमूल सात, सात को हम एक बटे सात बटे एक लिख सकते हैं। और ये 5.328 है। यदि आपको दशमलव के बाद आवर्त लगा दिख रहा है मतलब इसको भी हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। बचा हमारे क्या पास क्या, रूट ओवर ट्वेंटी थ्री, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूट ओवर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या नहीं होगा। किसी वास्तविक संख्या का निरपेक्ष मान सदैव होता है। निरपेक्ष, निरपेक्ष मान का तात्पर्य होता है स्टूडेंट, हम बिना साइन देखे उस क्वेश्चन, उस नंबर की वैल्यू बताएं, ठीक है। तो जैसे किसी भी संख्या की हम वैल्यू बताएंगे तो हमें तो पॉजिटिव संख्या आएगी, क्योंकि हमें साइन पे तो ध्यान देना नहीं है, भले ही माइनस है। तो इसका आंसर हो जाएगा धनात्मक संख्या, ठीक है। परिमेय संख्याओं के दशमलव निरूपण को हम क्या कहते हैं, तो परिमेय संख्याओं का जो दशमलव निरूपण होता है वो होता है शांत दशमलव। क्या होता है स्टूडेंट, शांत दशमलव, ठीक है। अगला क्वेश्चन है two plus two into two minus root two, ठीक है। Two plus root two into, देखिए यहाँ पे आपका A plus B into A minus B बन रहा है, इसको हम A square minus B square के रूप में लिखेंगे। तो ए स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर 4 और माइनस 2 का स्क्वायर, देखिए तो रूट ओवर 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 2, तो 4 में हम 2 घटा देंगे तो करेक्ट आंसर क्या निकल के आएगा 2, तो 2 प्यार आपको टिक कर देना है।
रूट ओवर तीन का दशमलव प्रसार क्या होगा, ठीक है। देखिए दशमलव रूट ओवर थ्री जो है ना आपका क्या है, अपरिमेय संख्या है, और अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार क्या होता है, अशांत होता है और अनावर्ती होता है, ठीक है। ना तो आवर्त आएगा ना तो शांत आएगा, तो अशांत अनावर्ती पर आपको टिक कर देना है। देखिए क्वेश्चन 2019 में आया है, ये क्वेश्चन 2018 में आया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी वास्तविक संख्या का निरपेक्ष मान सदैव क्या होता है? तो क्या होता है स्टूडेंट, धनात्मक संख्या। यही क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया है, धनात्मक धन, धन संख्या पर आपको टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन है, चार बटे पांच भागे आठ बटे दस का मान क्या होगा? तो देखिए ये चार बटे पांच है, इसको हम दो से डिवाइड करेंगे तो दो चौको आठ, दो पंचे दस, ये भी चार बटे पांच हो जाएगा, और चार बटे पांच में चार बटे पांच का भाग करेंगे तो एक हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। एक पर आपको टिक कर देना है। अगला है, दी गई आकृति में छायांकित भाग भिन्न के रूप में होगा। देखिए टोटल कितने कॉलम्स है हमारे पास, one two three four five six, भरे कितने हैं टू, तो टू अपान सिक्स, तो टू अपान सिक्स मतलब कि इसको हम क्या राइट कर सकते हैं, one upon three. Two upon six को डिवाइड करेंगे टू से तो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, वन अपान थ्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या मतलब जिसको हम पी बटे क्यू के, देखिए 2023 में आ चुका है एग्जाम ये क्वेश्चन, ठीक है। तो उनचास तो होगा नहीं, 225 नहीं होगा, ये आपको दिख रहा है दशमलव के बाद। देखिए शांत दशमलव है तो परिमेय संख्या, तो रूट ओवर कितना हो जाएगा 23 आपका अपरिमेय। अगला क्वेश्चन है, हंड्रेड की power one upon two into two, इसको हमें सॉल्व करना है। तो देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं। हंड्रेड को हम क्या राइट करते हैं स्टूडेंट, हंड्रेड को हम राइट कर सकते हैं टेन के पावर में टू, ठीक है। टेन का स्क्वायर हम हंड्रेड को राइट कर सकते हैं, ठीक है। और इसके पावर में था वन अपान टू और इसके होल पावर में था स्टूडेंट कितना था टू, तो ये हो जाएगा। देखिए यदि पावर के ऊपर पावर है तो इन दोनों का आपस में क्या हो जाता है मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा हमारा टेन के पावर में टू और इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू से टू क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, तो hundred will be your right answer, ठीक है। तो करेक्ट आंसर स्टूडेंट आपका हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो correct answer will be hundred, right. So hundred आपको राइट कर देना है। आप चलते मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखिए क्या पूछा गया है, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। तो आपको पता है प्राकृतिक संख्या मतलब कि नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होती है, तो one will be your right answer, ठीक है। अगला है सबसे छोटी पूर्ण संख्या मीन्स स्मॉलेस्ट होल नंबर, तो smallest whole number, whole number किससे स्टार्ट होता है जीरो से, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शून्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ए के पावर एम इंटू ए के पावर एन, यदि बीच में मल्टीप्लाई है और बेस सेम है तो क्या हो जाता है, दोनों का पावर जुड़ जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए के पावर एम प्लस एन, ठीक है। अगला है टू के पावर टेन इंटू टू के पावर माइनस टेन। तो इसको हम सॉल्व करेंगे ना तो क्या हो जाएगा, टू के पावर टेन माइनस टेन मतलब टू के पावर जीरो, और किसी भी संख्या की पावर में जीरो है तो इसकी वैल्यू क्या होती है वन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर वन, वन आपको राइट कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है five plus root over three into five minus root over three. देखिए इसका हमें मान बताना है, तो यहाँ पे सीधा आपका a plus B into A minus B दिख रहा है, मतलब A square minus B square. तो ए स्क्वायर मतलब रूट ओवर फाइव का स्क्वायर फाइव होगा और माइनस रूट ओवर थ्री का स्क्वायर थ्री होगा। फाइव माइनस थ्री करेंगे तो correct answer will be two, यहाँ पे आपको टू राइट कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रूट ओवर फाइव, यहाँ पे आपका कितना है थ्री लिखा है, इसका करणी घात। तो करणी घात का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पे हमें घात, यदि यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है तो हमेशा घात दो मानी जाती है। यहाँ पे हमें तीन दिख रहा है तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तीन। देखिए आंसर क्या करना है आपको, तीन करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रूट टू एक परिमेय संख्या है कि अपरिमेय, तो आपको पता है इसका दशमलव प्रसार आसान तनावर्ती होगा तो अपरिमेय आपको राइट करना है। अगला क्वेश्चन है इन सभी का मान बताइए। तो देखिए टू रूट टू और टू तो कितना हो जाएगा, ये थ्री रूट टू हो जाएगा और फाइव रूट थ्री में थ्री रूट थ्री माइनस करेंगे तो टू रूट थ्री, ठीक है। तो कितना हो जाएगा three root two plus two root three आपका करेक्ट आंसर। देखिए आप देख सकते हैं 2018, 2022, 2022 स्टूडेंट ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अब मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, सत्य और असत्य। पहला क्वेश्चन है दो परिमेय संख्याओं का योगफल एवं एक परिमेय संख्या होता है। देखिए दो हम परिमेय संख्याओं को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, परिमेय संख्या। तो ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। अगला है दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक अपरिमेय संख्या होता है, गलत है। दो परिमेय संख्याओं का गुणा करेंगे तो परिमेय संख्या ही आएगा। किन्हीं दो वास्तविक संख्याओं के बीच में असंख्य वास्तविक संख्याएं होती हैं, बिल्कुल सही बात है, सत्य कर देना है। एक अपरिमेय और एक परिमेय संख्या का योगफल अपरिमेय होता है, तो ये भी सही बात है स्टूडेंट। एक हम परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या जोड़ेंगे तो अपरिमेय संख्या मिलेगा, ठीक है। जैसे देखिए आपके सामने एक है रूट ओवर टू और एक है थ्री, इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो अपरिमेय संख्या ही आएगा, मतलब इसका करेक्ट आंसर अपरिमेय होगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट सत्य हो जाएगा। अगला है रूट ओवर में यक्स के क्यूब, देखिए रूट ओवर में यक्स पावर थ्री है और इस पूरे के पावर में है टू अपान थ्री, इसमें यक्स का मान बताना है, ठीक है। इसको कैसे हल करना है थोड़ा सा समझिए। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रूट ओवर यक्स, ठीक है, और यक्स की पावर में है थ्री और इसका होल पावर है स्टूडेंट टू अपान थ्री, कितना है टू अपान थ्री। तो देखिए इसको हम क्या राइट कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, इसको हम राइट कर सकते हैं यक्स की पावर में थ्री और यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब पावर में वन अपान टू है, तो ये कितना हो जाएगा Three into one upon two मतलब थ्री अपान टू हो जाएगा, और पावर में टू अपान थ्री है तो टू अपान थ्री, टू से टू कटेगा, थ्री से थ्री कटेगा, तो यक्स ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला है इसका मान यक्स होता है तो सत्य हो जाएगा। अगला है प्राकृतिक, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, बिल्कुल सही बात है, प्राकृतिक संख्या एक से शुरू होती है, पूर्ण संख्या जीरो से, तो करेक्ट आंसर सत्य हो जाएगा। अगला है दो अपरिमेय संख्याओं का योग सदैव अपरिमेय संख्या होता है, बिल्कुल सही बात है, ये भी ट्रू हो जाएगा। रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या, ये भी सही है, ठीक है। आप देख सकते हैं क्वेश्चन 2018, 2019, 2020 में आ चुका है, ठीक है। अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे जो कि है सही जोड़ी बनाइए। तो पहला है देखिए आठ की पावर में माइनस वन अपान थ्री, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर निकल के आएगा वन अपान टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ए प्लस बी, ठीक है, रूट ओवर में और A minus root over B, तो इसका मान क्या हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस बी, ये ऑप्शन नंबर डी। अगला है root over twelve upon root over three मतलब रूट ओवर फोर, और रूट ओवर फोर को हम टू राइट कर सकते हैं तो करेक्ट आंसर टू हो जाएगा। ए के पावर एम में ए के पावर एन का डिवाइड करेंगे तो ए के पावर एम माइनस एन हो जाता है, ठीक है। दोनों का मल्टीप्लाई होगा तो ए के पावर एम इंटू एन हो जाता है, ऑप्शन नंबर ए पर टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका ब्रिज कोर्स का है, इसको आप आसानी से हल कर सकते हैं, दोनों को जोड़ना है, आप देख सकते हैं कितना आ जाएगा, बयालीस और जीरो पॉइंट दशमलव तीन छः तैंतालीस हो जाएगा। इसमें हम दस का भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए ये आपको क्या दिख रहा है, पहले तो हम इसको हल कर लेते हैं। देखिए इसको हम चार से डिवाइड करेंगे तो चार एक कम चार, चार से को सोलह, चार सौ चार आएगा, ठीक है, ये एक सौ चार आएगा। और इसी तरह आपका इसमें आप इसका डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर सेकंड का कितना है एफ, तो आपके पास ये आपका आंसर इधर रहा, ठीक है। ये आप इसको भी अच्छे से देख लीजिए, कभी कभी आ सकता है, ठीक है। अगला सिर्फ ये भी ब्रिज कोर्स का है, रूट ओवर माइनस तीन का माइनस चार से गुणा करना है तो प्लस बारह आएगा, सोलह उन्नीस में छः घटाना है कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा, ठीक है। एक में सौ का भाग करेंगे जीरो दशमलव जीरो एक आ जाएगा। एकदम ये आपका फिफ्थ और सिक्स्थ स्टैंडर्ड की क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आई होप आपसे आता होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए, ठीक है। ए के पावर जीरो का मान, किसी भी संख्या के पावर में जीरो है इसकी वैल्यू वन होती है तो वन आपको राइट कर देना है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, ए के power m divided by A के पावर एन का सरलतम रूप, तो क्या हो जाता है ए के पावर एम माइनस एन, ठीक है। एक बटे सात का दशमलव रूप तो जीरो दशमलव एक चार दो, ये आपका हो जाएगा। देखिए 2019 और 2022 में क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखिए आपको ये सब इतना लंबा चौड़ा नहीं लिखना है, आपको जितना परिमेय संख्या, देखिए आपको केवल इसमें से क्वेश्चन देखने हैं, ठीक है। सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एग्जाम में लिखना है। देखिए तीन और चार के बीच में आपको परिमेय छह परिमेय संख्या निकालनी थी, ठीक है। तो हमें छह परिमेय संख्या निकालनी है स्टूडेंट, तो हम क्या करेंगे, देखिए किसके किसके बोला था, तीन और चार के बीच। तो हम क्या करेंगे, हमें छह परिमेय, कितनी परिमेय संख्या चाहिए, छह। तो जितनी परिमेय संख्या चाहिए ना उसमें एक जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा, सेवन। और इन दोनों नंबर्स के साथ ऊपर नीचे सेवन का मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा, इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस बटे सात और ये हो जाएगा अट्ठाईस बटे सात, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए इक्कीस बटे सात और अट्ठाईस बटे सात के बीच में क्या आएगा, बाईस बटे सात, फिर तेईस बटे सात, फिर चौबीस बटे सात, फिर पच्चीस बटे सात, फिर छब्बीस बटे सात और लास्ट में सत्ताईस बटे सात, ठीक है। आप काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः परिमेय संख्या आ गई आपके पास, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए सेम पैटर्न पर है, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच छह परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या। देखिए क्या क्या क्वेश्चन हमारे सामने है, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच, तो तीन बटे पाँच राइट करना है और चार बटे पाँच राइट करना है। कितनी परिमेय संख्या निकालनी है, पाँच। तो हम ऊपर नीचे किसका गुणा कर देंगे, छः का, ठीक है, और इनको कैलकुलेट कर देंगे तो हमारा जो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा अठारह बटे तीस और ये हो जाएगा उन, छः चौको चौबीस, चौबीस बटे तीस, ठीक है। अब अठारह और चौबीस के बीच में क्या क्या हो जाएगा, उन्नीस बटे तीस होगा, ठीक है, बीस बटे तीस होगा, इक्कीस बटे तीस होगा, बाईस बटे तीस होगा और तेईस बटे तीस हो जाएगा, ठीक है। ये आपके बीच पांच परिमेय संख्याएं आ जाएंगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्टूडेंट मूव करते हैं। देखिए आपको यहाँ पे ये मेथड नहीं देखना है, देखिए कितना लेंदी मेथड है और ये आपको हो सकता है समझ में भी ना आए, तो इस मेथड को इग्नोर करना है, सेम आपको इसी कॉन्सेप्ट पर करना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सेम उसी पैटर्न पर, यदि आप इस मेथड से करते हैं देखिए कितना लेंदी हो जाएगा आपका क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके 2019 एग्जाम में आया है, पांच बटे सात और छह बटे सात के बीच दो परिमेय संख्या, तो दो परिमेय संख्या निकालनी है, मतलब दोनों में ऊपर नीचे हमें तीन का गुणा कर देना है, ठीक है। तो हमारे पास दो परिमेय संख्या आ जाएंगी। अगला क्वेश्चन स्टूडेंट हमारे सामने है जो हमेशा एग्जाम में आता है, ठीक है। देखिए 2019 में आया, 2020 में आया है। क्या बोला है, निम्नलिखित को p बटे q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां p और q पूर्णांक है और q बराबर जीरो नहीं है, ठीक है। इसको क्या करना है, p बटे q के रूप में। तो स्टूडेंट आई होप ये आपसे आता होगा। मैं एक क्वेश्चन आपको इसका भी सोल्यूशन बता रहा हूं, ठीक है। देखिए क्या क्वेश्चन था आपके पास, 0.43 आवर, ठीक है। देखिए इस पेज में मैं आपको बता रहा हूं कितना लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन आपको मैं बता रहा हूं 0.47 आवर, ये लिखा है 0.47, इस पर वार लगा हुआ, ठीक है। इसको हम क्या कर लेंगे, यक्स के इक्वल लेट कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए यक्स इक्वल हम कितना लेट कर लिए, 0.47 वार, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट लेट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, इस इक्वेशन में देखिए यदि दशमलव के बाद एक अंक में वार साइन लगा है तो क्या करना है, 10 का गुणा। हम यहाँ पे राइट करेंगे समीकरण एक में 10 का गुणा, क्या करना है बेटा, इसमें दस का गुणा करना है, ठीक है। तो दस का जब हम गुणा कर देंगे दोनों साइड में, ठीक है, बोथ साइड मल्टीप्लाई बाय टेन, तो ये हो जाएगा टेन एक्स, और इसमें हम टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन वार, ठीक है। और इसको हमें क्या कर देना है, इक्वेशन नंबर सेकेंड कर देना है। इसके बाद क्या करना होता है स्टूडेंट, इक्वेशन सेकेंड में इक्वेशन फर्स्ट को माइनस करते हैं, ठीक है। समीकरण दो से समीकरण एक को घटाते हैं, समीकरण दो माइनस समीकरण एक, हमें ये करना है, ठीक है। अब हम देखिए दस एक्स में हमें ऐसे पहले लिख लेना है दस एक्स माइनस एक्स, और इधर हमारे पास कितना हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन वार माइनस जीरो पॉइंट फोर सेवन वार, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए टेन एक्स में हम एक्स माइनस करेंगे स्टूडेंट तो कितना आ जाएगा नाइन एक्स। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कितना हमें माइनस करना है, फोर पॉइंट सेवन वार में जीरो पॉइंट फोर सेवन। यहाँ पे दो डिजिट हमको एक डिजिट और चाहिए तो हम यहाँ पे सेवन राइट कर लेंगे, तो सेवन में सेवन माइनस करेंगे जीरो, सेवन में फोर माइनस करेंगे थ्री, और ये कितना आ जाएगा फोर, तो फोर पॉइंट थ्री हमारे पास आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या राइट कर देना है फोर पॉइंट थ्री। हमें एक्स की वैल्यू चाहिए तो एक्स वैल्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर पॉइंट थ्री अपान नाइन, ठीक है। देखिए दशमलव को हटाना है तो नीचे दस का गुणा हो जाएगा तो एक्स का मान कितना आ जाएगा तैतालीस बटे में नब्बे, ठीक है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप आंसर अपना चेक कर सकते हैं, देखिए कितना आना चाहिए तैतालीस बटे नब्बे, ये आपके सामने तैतालीस बटे नब्बे। तो इन तीनों क्वेश्चन को आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। इनको आप सॉल्व करिएगा, आपसे कोई क्वेश्चन नहीं आता आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं जरूर आपको सोल्यूशन दूंगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो जो अगला क्वेश्चन इस चैप्टर से आता है वो आता है, देखिए ये आप देख सकते हैं दो हज़ार बीस और दो हज़ार तेईस में आया है। परिमेय ये जो व्यंजक है इनका प्रसार करना, जिसमें से पहला है root over five plus root over two का होल स्क्वायर। देखिए ये क्वेश्चन आपका दो हज़ार बीस और दो हज़ार तेईस में आया है। किसका प्रसार करना है स्टूडेंट, रूट ओवर फाइव और प्लस रूट ओवर टू का प्रसार करना है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन देखिए आपको क्या करना है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपको पता होगा, यहाँ पे लिखेंगे चूंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपके पास होता है student A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो इस पर हमें वैल्यू रख देना है, ए की वैल्यू कितना है हमारे पास फाइव, ठीक है, रूट ओवर में, तो रूट ओवर फाइव का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब रूट ओवर टू का स्क्वायर प्लस टू ए बी मतलब two into root over five into root over two. इसको हम थोड़ा सा कैलकुलेट करेंगे तो रूट फाइव का स्क्वायर फाइव आएगा, रूट टू का स्क्वायर टू आएगा, इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो टू रूट टेन आएगा। तो आपका करेक्ट आंसर निकल के आएगा seven plus two root ten. आपको ऐसे इसको प्रसार कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं आपका करेक्ट आंसर कितना होना चाहिए, seven plus two root ten. ये आपके सामने ये रहा answer seven plus two root ten, आपको ऐसे हल करना है, ठीक है। इसके बाद जो आपके क्वेश्चन आते हैं, देखिए ये क्वेश्चन भी आपको मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ, दो हज़ार तेईस में पूछा जा चुका है, बत्तीस के पावर में दो बटे पाँच, ठीक है। तो इसको कैसे हल करना है ध्यान से देखिए, बत्तीस के पावर में कितना लिखा है दो बटे पाँच।
तो कैसे हल करना है, बत्तीस के पावर में कितना है, दो बटे पाँच, ठीक है। जितने क्वेश्चन मैं स्टूडेंट आपको करा रहा हूँ इतना पढ़ के जाइएगा, डेफिनेटली आपके अच्छे नंबर आएंगे। तो बत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात में पाँच लिख सकते हैं और इनके घात में दो बटे पाँच और दो बटे पाँच, तो ये हो जाएगा स्टूडेंट दो की घाते पाँच गुणे दो बटे पाँच, ठीक है। हम जानते हैं कि यदि ए के पावर में यम है और पूरे के पावर में एन है तो इसकी वैल्यू हो जाती है ए के पावर यम इंटू एन। इस फार्मूले के थ्रू हम फाइव से फाइव कैंसिल कर देंगे, टू का स्क्वायर मतलब four will be your right answer. तो करेक्ट आंसर आपको कितना मिल जाएगा इसका, फोर हो जाएगा। दो हज़ार तेईस में आ चुका है, आपको इसको भी रेडी कर लेना है। अब हम कुछ और क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यही क्वेश्चन आपका दो बत्तीस की पावर एक बटे पाँच, इसका आंसर दो आएगा, सेम करना है आपको। और अगला एक सौ पच्चीस के घात एक बटे तीन, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस में आपके आ चुका है। देखिए क्या लिखा है, एक सौ पच्चीस की पावर में कितना लिखा है, एक बटे तीन। कैसे हल करेंगे, एक सौ पच्चीस को हम लिखेंगे फाइव पावर थ्री और पावर में वन अपान थ्री है तो पावर में वन अपान थ्री। आपको पता है यदि पावर के ऊपर पावर हो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाता है तो फाइव की power three into one upon three, ठीक है। थ्री से थ्री कैंसिल, फाइव पावर वन करेंगे स्टूडेंट तो आंसर आ जाएगा five. So your correct answer will be five. Five आपको राइट कर देना है, ठीक है। इसी तरह आपके कुछ और क्वेश्चन हैं, ठीक है, इनको भी हम जल्दी जल्दी सॉल्व कर लेते हैं। और स्टूडेंट यदि आप इन सारे क्वेश्चन को डेफिनेटली आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। देखिए दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस, ठीक है, ये दो हज़ार बाईस, इधर अठारह, उन्नीस, बीस, मतलब यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमेशा आते हैं। तो जिसमें से पहला क्वेश्चन है, देखिए इसको मैं सॉल्व कर रहा हूँ, टू के पावर में है थ्री बाई टू, क्या है, टू के पावर में है टू अपान थ्री और डॉट है टू के पावर में वन अपान फाइव, ठीक है। देखिए यदि बीच में डॉट है और बेस सेम है तो इन दोनों का क्या कर देना है, देखिए आपको फार्मूला पता होगा, यदि ए के पावर में m इंटू ए के पावर n रहे तो क्या हो जाता है, ए के पावर m प्लस एन, ये दोनों पावर क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा टू के पावर में two upon three plus one upon five, ये हमें करना है, ठीक है। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा फिफ्टीन, ये हो जाएगा थ्री फाइव टू ज़ा टेन और यहाँ पे प्लस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री वन ज़ा थ्री, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट यहाँ पे टू के पावर में thirteen upon fifteen, it will be your right answer, ठीक है। आपको ऐसे सॉल्व करना था। देखिए कितना सरल सवाल है, ठीक है। और ये तो आपका स्टूडेंट भिन्न का जोड़ घटाना है, इसको भी, ये तो आप फिफ्थ और सिक्स क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, आई होप इसको आप कर लेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट इतने ही क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में हमेशा आते हैं। आप यदि इतने क्वेश्चन कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम में टॉप करेंगे, ठीक है। देखिए कुछ और क्वेश्चन है, जैसे ये दो हज़ार तेईस में आया है, दो हज़ार बीस और दो हज़ार बाईस में आया है, इनमें से भी मैं एक क्वेश्चन आपको सॉल्व कर, करके बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए क्या बोला है, हरों का परिमेयकरण। तो परिमेयकरण का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे हमारे पास पहला क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन मैं इसमें से सॉल्व कर दूं, ठीक है। तो देखिए मैं दो हज़ार तेईस में जो आया इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है one upon root over seven minus root over six. हर का परिमेयकरण का मतलब होता है स्टूडेंट, जो हर में है ना इसी संख्या का ऊपर नीचे गुणा करना है। क्या करना है, ऊपर नीचे गुणा करना है, केवल साइन चेंज करके। जो बीच में साइन है उसको चेंज करके माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, इसी का क्या करना है, ऊपर नीचे गुणा, ठीक है। इसको हम हल करेंगे तो root over seven plus root over six और अपान में यहाँ पे a minus b into a plus b, a square minus b square लगेगा, तो क्या हो जाएगा सेवन माइनस सिक्स। तो आपका करेक्ट आंसर निकल के आएगा root over seven plus root over six. ये आपको ऐसे राइट कर देना है, ठीक है, एकदम बहुत ही आसान सवाल। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। आप देख सकते हैं 2020 और 2022 में आ चुका है, ठीक है। तो कैसे हल करना है देखिएगा, वन अपान रूट टू है, हर का परिमेयकरण मतलब रूट ओवर टू का गुणा ऊपर और नीचे। इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट ओवर टू का गुणा वन से करेंगे तो रूट ओवर टू और यहाँ पे कितना हो जाएगा टू। तो ये आपका करेक्ट आंसर, आपको ऐसे राइट करना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चन है आपके सामने, इसको भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको भी अच्छे से रेडी कर लीजिए, ठीक है। ये आपका सारे सवाल जो है ब्रिज कोर्स के हैं, ठीक है। ये तो स्टूडेंट आई होप ये सारे सवाल आपको समझ में आए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको सेकेंड चैप्टर मतलब कि पॉलिनोमियल बहुपद का डिटेल सोल्यूशन बताने वाला हूँ।